बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में बीएड अभ्यर्थी भी परीक्षा में सम्मिलित हुए थे। अब उनका रिजल्ट जारी होगा अथवा नहीं, इसको लेकर के बीपीएससी आयोग, बिहार के शिक्षा विभाग और बिहार राज्य सरकार के बीच में महत्वपूर्ण बैठकों का दौर जारी है और आने वाले एक हफ्ते में इस पर फैसला लिया जाएगा कि इस शिक्षक भर्ती में बीएड अभ्यर्थियों के रिजल्ट की घोषणा की जाए अथवा नहीं। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा, किन महत्वपूर्ण पॉइंट्स पर चर्चा हो रही है रिजल्ट को लेकर के, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने 11 अगस्त 2023 को एनसीटी का वो 28 जून 2018 का नोटिफिकेशन असंवैधानिक करार दे दिया और माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले को बहाल कर दिया था। इसके बाद से 28 अगस्त 2023 को स्पेशली बिहार की शिक्षक भर्ती के संदर्भ में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के तीन जजों के बेंच ने यह फैसला दिया कि जो बिहार राज्य सरकार है वह 11 अगस्त के फैसले के आधार पर ही आगे की कार्रवाई करे, ये उनसे उम्मीद की जाती है। इन सब के बाद से क्या कुछ बच जाता है चर्चा करने के लिए? बिल्कुल अभी भी बचा हुआ है बीएड अभ्यर्थियों के लिए और इसी वजह से बिहार शिक्षा विभाग, बिहार राज्य सरकार और बीपीएससी इस मुद्दों पर चर्चा कर रहा है। जब 28 अगस्त को फैसला दिया गया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बिहार के परिप्रेक्ष्य में, तो उसमें एक लाइन बहुत महत्वपूर्ण मेंशन की गई थी कि बिहार राज्य सरकार इसमें कोई भी पार्टी नहीं थी, इसलिए वह उनके नोटिफिकेशन पर कोई भी टिप्पणी नहीं कर रहे हैं और ये उम्मीद करते हैं कि बिहार राज्य सरकार 11 अगस्त 2023 के फैसले के आधार पर ही कार्रवाई को आगे करे। यानी कि बिहार राज्य सरकार ने अपना पक्ष रखा ही नहीं है इस पूरे मामले में। अब राज्य सरकार अगर चाहे अगर चाहे तो वो सुप्रीम कोर्ट में अपने पक्ष को रख सकती है। इसके लिए ज़रूरी ये होगा कि पूरे आ, मामले की एक बार जांच की जाए और पूरे मामले पर सही से डिस्कशन होने के बाद ही ये फैसला लिया जाएगा कि बिहार राज्य सरकार पक्ष रखना चाहती है अथवा नहीं रखना चाहती है। इन सबको लेकर के आप छत्तीसगढ़ वाले मामले को देखेंगे तो छत्तीसगढ़ वाले मामले में क्या हुआ था कि वहां पर रिजल्ट जारी कर दिया गया था बीएड अभ्यर्थियों का और अब काउंसलिंग कराई जानी थी। वहां पर काउंसलिंग को हाईकोर्ट ने रोका था, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहते हुए उस रोक पर रोक लगा दी कि चूंकि ये भर्ती प्रक्रिया पहले की है और एक ऑनगोइंग प्रोसेस वाली भर्ती प्रक्रिया को हम बीच में नहीं रोक सकते। हालांकि बीएड अभ्यर्थी पात्र होगा या नहीं वो हाईकोर्ट से डिसाइड होगा मेरिट के बेस पर, ठीक है, कि वो पात्र हैं या नहीं, वो अभी हाईकोर्ट से डिसाइड होना बाकी है। सुप्रीम कोर्ट ने उस प्रक्रिया पर रोक लगाने से साफ इनकार कर दिया था। तो यहाँ पर इन सभी मुद्दों पर भी बिहार राज्य सरकार और बीपीएससी के बीच में कहीं ना कहीं चर्चा विमर्श हो रहा होगा कि अगर हम बीएड अभ्यर्थियों के रिजल्ट पर स्टे देते हैं या फिर उनका रिजल्ट रोक देते हैं तो कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि बिहार वाले अभ्यर्थी जो बीएड से संबंधित है वो सुप्रीम कोर्ट चले जाएं और इस प्रकार का मामला सुप्रीम कोर्ट में जाने पर अभ्यर्थी विचार भी कर रहे हैं और एक आध केस हो भी चुके हैं, तो इन सबको लेकर के कहीं भर्ती बीच में ना फंस जाए, इस पर चर्चा विमर्श चल रहा है कि किस प्रकार से इस पूरे मामले को हैंडल किया जाए। अब यहां पर सोचने वाली बात यह है कि बिहार राज्य सरकार मान लीजिए कोर्ट में जाती भी है तो किन पक्षों को लेकर के जा सकती है। उसके पास केवल और केवल एक पॉइंट ये है कि हमारा जो नोटिफिकेशन है वो 11 अगस्त के फैसले के बाद का है। अभी सुप्रीम कोर्ट में जो क्लेरिफिकेशन एप्लीकेशन दायर किया गया है उसमें यही जिक्र किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले को खुद डिफाइन करे कि कब से ये फैसला प्रभावी होगा, जिसमें एक डेट जो सबसे ज़्यादा उभर करके सामने आ रहा है वो 25 नवंबर 2021 का आ रहा है, क्योंकि 25 नवंबर 2021 को ऑनरेबल जोधपुर हाईकोर्ट ने पहली बार एनसीटी के उस 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन को असंवैधानिक अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में साफ शब्दों में लिखा है कि जब तक कोई भी नोटिफिकेशन ऑनरेबल कोर्ट के द्वारा अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार नहीं दे दिया जाता तब तक वो लीगल पोजीशन रखा रखता है और उसके आधार पर जो भी पहले की भर्तियां हुई हैं उसके बारे में आपने राजस्थान वाले मामले में देखा होगा कि हाईकोर्ट ने ये टिप्पणी की थी कि राजस्थान सरकार की ये गलती है कि उन्होंने जब ये लीगल पोजीशन में था उस समय तक रीट में बीएड अभ्यर्थियों को शामिल नहीं कराया गया। तो अगर ये पॉइंट देखा जाए तो 25 नवंबर 2021 जिस पर जोधपुर हाईकोर्ट ने फैसला देते हुए अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह दिया था, तो वो वाला डेट सबसे ज़्यादा उभर करके आता है। और अगर सुप्रीम कोर्ट ने अपने क्लैरिफिकेशन में ये बातें क्लियर कर दी कि 25 नवंबर 2021, 25 नवंबर 2021 जब जोधपुर हाईकोर्ट ने फैसला दिया था उसी डेट से ये फैसला प्रभावी माना जाएगा, तो उस कंडीशन में बिहार का जो पूरा नोटिफिकेशन है वो 2023 में जारी हुआ है, 2023 में जारी हुआ है। उस कंडीशन में ये पूरी भर्ती प्रक्रिया से बीएड अभ्यर्थी इलीगल घोषित हो जाएंगे। तो ये सब कुछ अभी बिहार राज्य सरकार और बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट भी इन सभी चीज़ों का वेट कर रहा होगा कि एक बार क्लेरिफिकेशन अगर हो जाए कि किस डेट से ये फैसला प्रभावी होगा तो निश्चित तौर पर बीएड के मामले में कोई भी विवाद नहीं फंसेगा। तो इन्हीं सभी मुद्दों पर चर्चा हो रहा है। हालांकि राज्य सरकार स्वतंत्र है सुप्रीम कोर्ट में अपना पक्ष रखने के लिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने वर्डिक्ट में साफ शब्दों में कहा था कि इसमें कोई भी जो बिहार स्टेट गवर्नमेंट है वो पक्षकार नहीं है, वो इसमें पार्टी नहीं है। इस वजह से वो उनके उस नोटिफिकेशन जो कि बिहार में बीपीएससी के द्वारा जारी किया गया शिक्षकों की भर्ती के लिए, उस पर कोई भी टिप्पणी नहीं कर रहे हैं। तो राज्य सरकार के पास अभी भी विकल्प खुला है कि वो अपना पक्ष रख सकती है और पक्ष रखेगी तो सिर्फ नोटिफिकेशन के डेट और फैसले की डेट पर चर्चा होगा, जिस पर पहले ही क्लेरिफिकेशन के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर हो चुकी है। पहला पक्ष तो ये हो गया जिस पर बिहार राज्य सरकार एक्शन ले सकती है। दूसरा पक्ष उनके पास क्या है? दूसरा पक्ष यह है कि आरटी एक्ट के धारा 23 के उपधारा 2 में ये बातें मेंशन की गई हैं कि अगर किसी राज्य में, किसी भी राज्य में अगर पर्याप्त संख्या नहीं है डीएलएड अभ्यर्थियों की, तो उस कंडीशन में नियमों को शिथिल करने के लिए राज्य सरकार केंद्र सरकार से सिफारिश कर सकती सकती है और केंद्र सरकार एनसीटी से अप्रूवल लेकर के उस पर्टिकुलर राज्य में बीएड अभ्यर्थियों को अलाउ कर सकता है। लेकिन यहाँ पर बीपीएससी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ शब्दों में कहा था कि हमारे पास डीएलएड अभ्यर्थियों की संख्या तीन लाख अस्सी हज़ार के आसपास है, जो कि उन्होंने पर्याप्त बताया था कि एक सीट पर हमारे पास पांच अभ्यर्थी फाइट कर रहे हैं। तो उस कंडीशन में डीएलएड के संदर्भ में जो बीपीएससी के चेयरमैन हैं उन्होंने पहले ही कह दिया कि हमारे पास डीएलएड की पर्याप्त संख्या है। तो जब पर्याप्त है तो फिर अपर्याप्त वाला मामला जो आरटी एक्ट के 23 के उपधारा दो में बातें मेंशन की गई हैं वो लागू नहीं होगा। तो यहाँ पर राज्य सरकार वो वाला नियम को लेकर के आगे नहीं बढ़ने जा रही है, ये बातें स्पष्ट है बीपीएससी के चेयरमैन के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट के बाद से। अब उनके पास केवल और केवल एक ही विकल्प है, अगर वो बीएड के संदर्भ में कुछ विचार करना चाह रही है तो वो सुप्रीम कोर्ट में जाकर के अपना पक्ष रख सकती है। और ये भी रखने से कोई खास फ़ायदा इस वजह से नहीं हो रहा है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में पहले से ही क्लेरिफिकेशन एप्लीकेशन दायर किया जा चुका है। अगर उस क्लेरिफिकेशन में ये बातें निकल करके आ गई कि 25 नवंबर से ये फैसला प्रभावी होगा तो फिर राज्य सरकार का कोई भी वहाँ पर जाना कोई मतलब नहीं बन जाता, क्योंकि उसके बाद की ये नोटिफिकेशन है और उस कंडीशन में हर हाल में बीएड अभ्यर्थी इस शिक्षक भर्ती से बाहर ही हो जाएंगे। इस पूरे मामले को आप किस नजरिए से देखते हैं कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।